नमस्कार, कैसे हैं आप? जी ट्वेंटी का सफल आयोजन भारत में हुआ और दुनिया में भारत का डंका बजा। अमेरिका और ब्रिटेन ने भारत की गौरव गाथा गाई और वहां के अखबारों में भी ये दिखाई दिया। रूस के राष्ट्रपति व्लादिमीर पुतिन तो भारत नहीं आए, लेकिन मोदी और भारत की खूब तारीफ की इस सफल आयोजन के लिए। जी ट्वेंटी के इस भव्य आयोजन में भारत ने दुनिया को न सिर्फ अपना, अपनी ताकत दिखाई, अपनी, अपना ऐतिहासिक गौरव भी दिखाया। वो गौरव सनातन भारत का था, सनातन संस्कृति का था। दुनिया के तमाम राष्ट्रों से, के राष्ट्राध्यक्षों से प्रधानमंत्री मोदी ने जहां पर हाथ मिलाया, उस जगह के भी अपने मायने थे। वो कोणार्क मंदिर का वो समय का प्रतीक चक्र था जो दुनिया को बता रहा था कि हमने दुनिया को समय दिया, हमने दुनिया को वक्त की गणना को सिखाया। वो नालंदा विश्वविद्यालय के सामने दूसरी तस्वीर जब दोबारा राष्ट्राध्यक्षों से प्रधानमंत्री की मुलाकात लंच के बाद हुई, तो वहां नालंदा विश्वविद्यालय, जिसे इस्लामिक आताताइयों ने बख्तियार खिलजी ने जलाया था, तो भारत ने इस्लाम का आतंक भी दिखाया। और जब ये सब कुछ दिखाया जा रहा था, उस समय इस्लामिक राष्ट्रों का सबसे बड़ा एक तरह से रहनुमा या कह लीजिए उनके मालिक की तरह का सऊदी अरब का प्रिंस वहां मौजूद थे, बिन सलमान। बिन सलमान सऊदी अरब के प्रिंस हैं और प्रधानमंत्री मोदी जब इनका स्वागत कर रहे थे तो बॉडी लैंग्वेज दिख रहा था कि इसके मायने क्या हैं। एक कहावत है कि भेष देखकर भीख दिया भी दिया जाता है, मतलब आपकी ताकत क्या है उसी हिसाब से आपके परिवार में भी आपका सम्मान होता है, आपके रिश्ते में भी आपका सम्मान आपके ताकत से होता है, आपकी आर्थिक ताकत से ही होती है। भारत ने जिन 20 राष्ट्रों का, जो दुनिया के सबसे संपन्न 20 राष्ट्रों का जो जी ट्वेंटी था, उनमें जिन राष्ट्रों को सबसे ज्यादा सम्मान दिया, वो तय सी बात है कि वो सबसे संपन्न राष्ट्र अमेरिका था और उसके बाद ब्रिटेन के prime minister ऋषि सुनक दिखाई दिए और तीसरा जो व्यक्ति था वो सऊदी अरब के प्रिंस थे। सऊदी प्रिंस, क्राउन प्रिंस का सम्मान जिस कदर मोदी ने किया, उसमें एक तस्वीर सबसे ज्यादा वायरल हुई। वो तस्वीर ये थी कि जब अमेरिकी राष्ट्रपति और सऊदी प्रिंस मिल रहे थे, हाथ मिला रहे थे, उसी समय prime minister मोदी ने दोनों के हाथ को जोड़ करके तीसरा हाथ लगा दिया। यह तस्वीर दुनिया भर के अखबारों में सबसे ज्यादा वायरल हुई कि सऊदी प्रिंस बिन सलमान और अमेरिकी राष्ट्रपति के बीच प्रधानमंत्री narendra modi की तस्वीर। दरअसल इसके मायने क्या हैं और क्यों सबसे ज्यादा चर्चा सऊदी अरब और भारत के संबंधों को लेकर के रहा। जब भारत का विभाजन हुआ और पाकिस्तान एक इस्लामिक कंट्री बना तो पाकिस्तान सऊदी अरब से सट गया और भारत के लिए उसे दुश्मन राष्ट्र बनाना शुरू कर दिया। क्योंकि उस समय सऊदी की ताकत इसलिए बढ़ रही थी कि 50 के दशक के बाद दुनिया भर में मोटर कारों का दौर शुरू हुआ। सऊदी अरब में जो तेल की टंकियां थी उसके कारण सऊदी अरब में व्यापार बढ़ने लगा, सऊदी अरब की आर्थिक ताकत बढ़ने लगी और एकाएक सऊदी अरब दुनिया के तमाम मुस्लिम राष्ट्रों का सेंटर बन गया। मामला सिर्फ यही नहीं था, सऊदी अरब दरअसल इस्लाम का मक्का और मदीना वहां है। जैसे हमारा काशी है वैसे मक्का और मदीना दुनिया भर के मुसलमानों के इबादत का सबसे बड़ा सेंटर है। पाकिस्तान ने एक तरह से उसे पितातुल्य वैल्यू दे दी शुरू कर दी। यही कारण है कि दो उन्नीस सौ बासठ के भारत चीन युद्ध कह लीजिए, उसके बाद जो 1965 का भारत पाकिस्तान का युद्ध हुआ उसमें खुल करके सऊदी अरब ने पाकिस्तान का साथ दिया। 1971 में सऊदी अरब ने भारत का विरोध किया। इनफैक्ट 1999 के कारगिल में भी सऊदी अरब ने भारत के खिलाफ बयानबाजी की। कश्मीर पर सऊदी अरब का रुख हमेशा पाकिस्तान के साथ रहा, लेकिन जी ट्वेंटी में खुल करके 370 को और कश्मीर को भारत का निजी मामला बता देना, पाकिस्तान और भारत का निजी मामला नहीं, भारत का निजी मामला बता करके सऊदी अरब ने साफ संदेश दे दिया कि अब वो कहां खड़ा है। तब आप सोचिए, जिस सऊदी अरब के माध्यम से भारत के जिहादी भारत को धमकाते, आपको नुपुर शर्मा का वो मामला याद होगा जब नुपुर शर्मा के मामले को लेकर के उन्माद फैलाया गया। एक टेलीविजन चैनल के बहस के दौरान उन्होंने कुरान पर कुछ टिप्पणी कर दी, उसके बाद सुप्रीम कोर्ट तक ने उन्हें हड़काया, तो भारत के जिहादियों ने ये शिकायत सऊदी अरब से कर दी। सऊदी अरब से यह शिकायत की गई कि भारत में इस्लाम का अपमान हो रहा है। पाकिस्तान तक ने उससे शिकायत की और भारत की कुछ हद तक ये मजबूरी हो गई, क्योंकि इस्लामिक सेंटर मक्का मदीना तमाम आस्था सऊदी अरब में है। अब सोचिए, ये वो दौर था जब सऊदी अरब में एक मंदिर बन रहा था। सोचिए, जहां मक्का और मदीना है, जहां जहां से बुत मतलब मूर्ति पूजा का सबसे ज्यादा विरोध हुआ, उस देश में 2019 की में जब प्रधानमंत्री मोदी अपनी पहली यात्रा पर गए तो वहां मंदिर बनाने का प्रस्ताव रखा। भारतीय स्थापत्य कला से वहां मंदिर बनना शुरू हुआ। 2021 में इस्लामिक सत्ता का सबसे बड़ा केंद्र जहां पर मक्का और मदीना है, उस देश में एक भव्य मंदिर तैयार हुआ। प्रधानमंत्री मोदी ने वहां नींव रखी थी। कल्पना कीजिए, ये वही सऊदी अरब है जिसके राष्ट्राध्यक्ष जब 1955 में भारत आए थे, सऊदी प्रिंस बिन अब्दुल अजीज, दादाजी थे इनके। जब वो 1955 में भारत आए तो पंडित नेहरू ने, कहने के लिए नाम में पंडित था, लेकिन सनातन विरोधी भारत के तत्कालीन प्रधानमंत्री पंडित नेहरू ने वाराणसी में काशी विश्वनाथ मंदिर को पर्दों से ढक दिया। धरती पर जो सबसे बड़ा सेंटर है भोलेनाथ का, जिसे कहा जाता है महादेव, देवादिदेव, सनातन आस्था का सबसे बड़ा केंद्र, जिस वाराणसी को कहा जाता है कि भगवान शिव के त्रिशूल पर स्थित है, जिस वाराणसी में असीम आस्था सनातन का है, कल्पना कीजिए उस मंदिर को इसलिए ढक दिया गया क्योंकि सऊदी प्रिंस को कहीं मंदिर ना दिख जाए, बुत ना दिख जाए। अब नेहरू काल और मोदी काल की कल्पना कीजिए। भारत जो सनातन का सबसे बड़ा सेंटर है, भारत जो शिव आस्था की भूमि है, जहां देवादिदेव महादेव की जो भूमि है, उस भूमि को ही पर्दे से इसलिए ढक दिया गया क्योंकि सऊदी प्रिंस बिन अब्दुल अजीज को कहीं मंदिर ना दिखाई दे दे, कोई बुत ना दिखाई दे दे, कोई मूर्ति ना दिखाई दे दे। कल्पना कीजिए उसी सऊदी अरब में आज मंदिर तैयार करवाया मोदी ने। तो सब कुछ रातों रात नहीं हुआ। अब अहम सवाल ये है कि प्रधानमंत्री मोदी सऊदी अरब के साथ ऐसा क्या साध रहे हैं, ऐसा क्या हो रहा है कि प्रधानमंत्री मोदी को लगता है कि सऊदी को साधना जरूरी है। दरअसल सऊदी अरब के राष्ट्र रा, जो राजा हैं, जो प्रिंस हैं, जब वो भारत आए तो बहुत सारे समझौते हुए। सऊदी अरब दरअसल भारत को यूरोप और अमेरिका से जोड़ने वाला एक लिंक है, कनेक्टिंग लिंक राष्ट्र है। और पाकिस्तान से रिश्ते खराब रहने के कारण, लगातार खराब रहने के कारण मिडिल ईस्ट में, पश्चिमी एशिया में भारत का व्यापार कमजोर रहा। इसका फायदा चाइना ने हमेशा से उठाया, मोदी ने उसे ही साधा।
अब प्रधानमंत्री मोदी भारत, यूएई के साथ और सऊदी अरब के साथ मिलकर के भारत पश्चिमी एशिया, यूरोप, अमेरिका कॉरिडोर बन रहा है। अब इसका नाम I M E C है, उसमें इंडिया जुड़ा हुआ है। तो इंडिया मिडल ईस्ट से लेकर के ये पूरा जो भारत से कॉरिडोर जुड़ रहा है वो अमेरिका तक जो जा रहा है, ये जो दूर से पहले जो है भारत को स्वेज नहर, भूमध्य सागर होते हुए जो व्यापार करना पड़ता था, उसका लिंक तोड़ दिया गया। अब इससे क्या है, चीन जो कॉरिडोर पाकिस्तान के माध्यम से बना रहा था बीआरआई, उसके विरोध में ये चीजें हुई और ये सध रहा है अमेरिका को। दरअसल चीन के इस रवैये से, इस उत्पाती रवैये से भारत के साथ साथ अमेरिका भी परेशान था। मोदी ने इसे ही साधा है। दरअसल सऊदी अरब के लिए कहा जाता है कि सबसे ज्यादा अहंकारी वहां के लोग होते हैं, अपने आप को सुपरमेसी में पालते हैं। पाकिस्तान भले उसे इस्लाम से अपने आप को समझता है, लेकिन पाकिस्तान, अफगानिस्तान और इन सब राष्ट्रों के मुसलमानों को सऊदी के लोग मुसलमान तक भी नहीं मानते। उन्हें उस इज्जत की नजर से वो देखते ही नहीं है जिन्हें आका, जिन्हें पिता पाकिस्तान मानता रहा है। अब भारत से अपने सांस्कृतिक संबंधों को, भारत में जो पाकिस्तान का जो जड़ है, क्योंकि पाकिस्तान के ज़्यादातर लोग लगभग 99.9% लोग सनातन से कन्वर्टेड हैं, उनके पूर्वज हिंदू थे। आज भी पाकिस्तान और अफगानिस्तान में कई ऐसे प्राचीन मंदिर स्थापित हैं, मां दुर्गा के अंग वहां हैं, कई पीठ वहां पर हैं, क्योंकि वो भारत का ही सनातन हिस्सा रहा है। लेकिन जब से पाकिस्तान बना, उन तमाम चीजों को, कई मंदिरों को मिटा दिया गया, नष्ट कर दिए गए और पाकिस्तान ने अपनी आस्था, अपनी सांस्कृतिक जोड़ सऊदी से करने की कोशिश की। पाकिस्तान में कई बार इसका विरोध भी हुआ कि भारत को के साथ उसे व्यापार करना चाहिए, भारत के साथ उसे निकटता रखनी चाहिए, लेकिन बार बार भारत में आतंकवाद को पोषित करता पाकिस्तान, उसे लगा कि मोदी काल में भी उसके पास उसे मनमोहन सिंह और जवाहरलाल नेहरू जैसे ही नेता का सामना करना, उसकी ढुलमिल नीति से का फायदा उठाएगा। प्रधानमंत्री मोदी जब भारत के प्रधानमंत्री बने तो एक बार वो पाकिस्तान यकाएक पहुंच गए थे और तत्कालीन पाकिस्तानी प्रधानमंत्री नवाज शरीफ के मां से मिले। नवाज शरीफ की बेटी की शादी थी, उसमें उन्होंने एक तरह से दोस्ती का हाथ बढ़ाया, लेकिन हमेशा की तरह पाकिस्तान ने पीठ में खंजर भोंका।
जिस तरह से 1999 में करगिल किया, फिर उसी तरह से भारत पर आतंकी हमला करना शुरू किया। उसके बाद भारत ने कंटिन्यूअसली पाकिस्तान को इग्नोर किया, इतना इग्नोर, इतना इग्नोर कि बर्बाद कर दिया। अब आलम यह देखिए कि जो सऊदी अरब आतंकवाद के में पाकिस्तान के पक्ष में खड़ा होता था, पिछले कुछ सालों से ऐसा क्या हुआ कि आतंकवाद के खिलाफ बोलना शुरू किया। 2020 में सऊदी अरब ने जम करके इस्लामिक आतंकवाद के खिलाफ बोला। आमतौर पर दुनिया में आतंकवाद का मतलब इस्लामिक आतंकवाद से ही होता है। कहीं पर भी इस तरह की जब घटनाएं होती हैं तो इस्लामिक आतंकवाद ही होता है। सऊदी अरब ने 2010 में एक बार आतंकवाद पे चर्चा की थी, उसके बाद 2020 में, 2019 में भी जब प्रधानमंत्री मोदी वहां गए थे तो जमकर आतंकवाद पर चर्चा हुई। यह चर्चा सीधे तौर पे पाकिस्तान पर हमला था। अब सोचिए, जिस सऊदी अरब के माध्यम से पाकिस्तान का पालन पोषण होता है, वो सऊदी अरब के प्रिंस पाकिस्तान जाते तक नहीं है। गिरगिराता रहा पाकिस्तान की जब जी ट्वेंटी की बैठक खत्म हो तो भारत के बगल में ही तो पाकिस्तान है, तो बिन सलमान जो प्रिंस हैं वहां के, उनसे उनसे निवेदन किया गया कि वो पाकिस्तान होते हुए वापस जाएं। लेकिन सऊदी अरब ने पाकिस्तान को इग्नोर किया। जानते हैं क्यों? इसलिए कि पाकिस्तान एक भिखारी राष्ट्र बन गया है और बार-बार सऊदी अरब से कर्ज मांगता है। आपके कई ऐसे जानकार मित्र होंगे, आपने उन्हें कई बार कर्ज दिया होगा, वो आपको लौटाते नहीं हैं और आप उसके बाद जब उन्हें फोन करते हैं तो वो फोन पिक करना बंद कर देते हैं। आपको जब ये लग जाता है कि ये बार-बार पैसा मांगेगा तो आप उसे इग्नोर करने लगते हैं। आप ये मान लेते हैं कि कई बार कि चलो ये भिखारी आदमी है, इसने पैसा जो हमने इसके पास है वो पैसा चलो इसी हमने मान लिया कि नरक में चला गया ये। दरअसल सऊदी ने पाकिस्तान को अब इसी ढंग से इग्नोर कर दिया कि पाकिस्तान जब कभी मुंह खोलेगा तो भीख मांगेगा। इमरान खान कई बार भीख मांगने पाकिस्तान गए और लौट करके खाली हाथ आए, कई बार अपमानित हुए। अब इस बात को समझिए कि ऐसा क्या हुआ। पिछले ऐसे कुछ दिनों में ऐसा क्या बदलाव हुआ कि कट्टर इस्लामिक राष्ट्र, जहां मक्का मदीना है, दुनिया भर के मुसलमानों का सेंटर पॉइंट है, भारत के कट्टरपंथी मुसलमान अक्सर सऊदी अरब के नाम पर भारत को धमका देते, अपने ही देश के लोग अपने ही देश के खिलाफ। नुपुर शर्मा के मामले में ये चीजें खूब दिखी कि सऊदी अरब के माध्यम से हम धमकी दिलवाएंगे। उस सऊदी अरब ने चुप्पी लगाई। कई बार ये सवाल उठता है कि नुपुर शर्मा को लेकर के प्रधानमंत्री मोदी या भारत सरकार ने चुप्पी क्यों लगाई।
कई बार बहुत सारी स्ट्रेटजी होती है, बड़े लक्ष्य को साधने के लिए कई बार छोटे-छोटे लक्ष्य को त्यागना पड़ता है। नुपुर शर्मा के साथ कोई ऐसा, ऐसी चीजें नहीं हुई हैं, वो घर बैठी हैं, तमाम सुरक्षा उनके साथ है। लेकिन उस समय नुपुर शर्मा का यदि मुद्दा यदि सिर्फ बना लिया जाता, उसी के रूप में यदि ईगो ले लिया जाता, तो इन्हें साधा नहीं जा सकता। आज भारत में जो जिहादी हैं वो सऊदी अरब के नाम पर उन्माद नहीं फैला सकते, उनकी हैसियत खत्म हो गई है। उन जिसे बाप मानते हैं, भारत के जिहादी जिस पाकिस्तान को बाप मानते हैं, वो पाकिस्तान औंधे मुंह गिरा हुआ है, क्योंकि सऊदी अरब उसे अहमियत नहीं दे रहा। अब इससे कितनी चीजें हुई। 2016 और 2019 में दो बार प्रधानमंत्री मोदी ने सऊदी अरब का दौरा किया। आमतौर पे भारतीय प्रधानमंत्री सऊदी अरब का दौरा नहीं करते, और जितना भारत सऊदी अरब के नजदीक गया, पाकिस्तान उतना दूर होता चला गया। अब महत्वपूर्ण सवाल यह है कि भारत सऊदी अरब को इतनी अहमियत दे रहा है तो सऊदी अरब का क्या हित सध रहा है इसमें? तो आप जानकर चौंक जाएंगे। कोरोना काल में जब दुनिया त्राहिमाम कर रही थी, सऊदी अरब के लोगों को भारत ने जीवन दिया था। भारत एकदम से बिल्कुल जिस तरह से कई जगह कहा गया कि हनुमान की तरह प्रधानमंत्री अब भारत ने काम किया, संजीवनी बूटी लेकर के जिस तरह से लक्ष्मण जी को बचाया था हनुमान जी ने, दुनिया के कई राष्ट्रों की आत्मा को बच भारत ने बचाया। दरअसल उस समय सऊदी अरब के लिए बहुत बड़ा राहत पैकेज लेकर के भारत की, भारत के डॉक्टरों की टीम गई और वहां त्राहिमाम लोगों को बचाने की कोशिश की गई। बड़े पैमाने पर जान माल की रक्षा भारत के कारण सऊदी अरब में हुआ। विपदा में जब आप किसी को मदद करते हैं, सऊदी अरब अपने पेट्रोल और तेल के कारण संपन्न तो हो चुका है, सऊदी अरब के, के अमेरिकी ताकत के कारण उसकी संपन्नता तो बहुत बढ़ चुकी हुई है, लेकिन कोरोना काल में अमेरिका खुद रो रहा था, यूरोप खुद कराह रहा था, इन सब की वैक्सीन अपने लोगों के लिए कम पड़ रही थी। और भारत ने उस समय में जो दुनिया का सबसे बड़ी जनसंख्या वाला देश हो चुका था, उस भारत ने सऊदी अरब को उस समय मदद की थी। मदद तो भारत ने कनाडा जैसे ना जाने कितने देशों को की, लेकिन सऊदी ने उसे याद रखा। और यही बात प्रिंस बिन सलमान ने प्रधानमंत्री मोदी से कहा कि विपदा में भाई की तरह भारत खड़ा रहा। एक महत्वपूर्ण चीज वो है। और दूसरी चीज, यूं ही कोई रिश्ता नहीं बनता, रिश्ता और दोस्ती हमेशा बराबर वालों के साथ होती है। भारत का बढ़ता कद, दुनिया के चौथी पांचवी सबसे बड़ी आर्थिक शक्ति, और भारत जो ये दावा कर रहा है कि हम कुछ दिनों में दुनिया की तीसरी आर्थिक शक्ति हो जाएंगे, उस दावे के मायने हैं। ब्रिटेन को पछाड़ करके भारत आज पांचवी आर्थिक शक्ति है।
और वो तीसरे पायदान की जद्दोजहद में है। सऊदी अरब समेत दुनिया के तमाम देश ये जानते हैं कि भारत का कद कितना बढ़ रहा है, इसीलिए सऊदी अरब भारत की जरूरत है। आप जानकर चौंक जाएंगे कि पिछले कुछ सालों में सऊदी के साथ जो भारत का व्यापार है वो गजब बढ़ा है। मोदी काल में ही इस ग्रोथ को यदि आप देखेंगे तो ये आयात निर्यात भारत ने एक हजार डॉलर से ज्यादा 2022 में ही निर्यात किया है। आयात 4203 डॉलर तक बढ़ गया। और आयात और निर्यात का पैमाना इस ग्राफ से आपको लगेगा कि किस तरह से लगातार बढ़ता जा रहा है। ये आयात निर्यात जो है वो बताता है कि भारत कहां खड़ा है और ये संबंध कहां है। इसी से त्राहिमाम है चीन और पाकिस्तान। मामला यहीं तक नहीं है, भारत टेक्नोक्रेट राष्ट्र है। अमेरिका समेत यूरोप के कई देशों को कि तकनीक जो है भारतीय इंजीनियर्स, भारतीय डॉक्टर्स चला रहे हैं। गूगल के सीईओ से लेकर के तमाम जगह पर भारतीय युवा काम कर रहे हैं। ठीक उसी ढंग से सऊदी अरब में 700 से ज्यादा भारतीय कंपनी काम कर रही है उस छोटे से देश में। कल्पना कीजिए, 700 से ज्यादा भारतीय कंपनी। ये सब कुछ रातों रात नहीं हुआ। सऊदी अरब के विकास में कायाकल्प जो करने में भारत की बड़ी भूमिका है। पिछले कुछ सालों में, पिछले 7-8 सालों में सऊदी अरब में जिस तरह से रोजगार बढ़ा है और भारतीयों को भी वहां रोजगार मिला है, 700 से ज्यादा भारतीय कंपनी, तो तय सी बात है कि दोनों देशों की आर्थिक ताकत बढ़ रही है। L and T, Tata, Wipro, TCS समेत कई ऐसी कंपनियां हैं जो सऊदी में अपना जाल बिछा रही है। ऐसा करके भारत ने चीन के गर्भनाल को काट दिया है। चीन जो पूरी तरह से अपना बीआरटी को फैला करके बड़े पैमाने पर काम कर रहा था, उसे काट दिया। 2000 करोड़ अमेरिकी डॉलर का निवेश भारत ने सऊदी अरब में किया है। ओला, ओयो, PayTM, पॉलिसी बाजार जैसी कई स्टार्टअप कंपनियां सऊदी अरब में अपना जाल फैला रही है। तो ये ताकत दिखाता है कि भारत विश्व गुरु कैसे बन रहा है और क्यों सऊदी अरब के संग भारत की का, का संबंध ये जरूरी है। अब इस बात को समझिए कि कट्टर इस्लामिक राष्ट्र जहां मक्का और मदीना है, जहां से मोहम्मद साहब ने इस्लाम को शुरू किया, फैलाव किया, और उस सऊदी अरब के खुश करने के लिए 1955 में भारत का प्रधानमंत्री काशी विश्वनाथ के मंदिर को ढक देता है। हम शर्मसार तब नहीं हुए थे, ये डूब मरने वाली बात थी एक देश के लिए कि भारत ने अपनी जो विरासत है उसे छुपाया था। उसके बाद उस समय के सऊदी प्रिंस को अलीगढ़ मुस्लिम यूनिवर्सिटी में डॉक्टरेट की उपाधि दी गई और फिर उसे ताजमहल दिखाया गया। अब की बार जब वो आए तो सनातन संस्कृति के प्रतीक कोणार्क के शिव मंदिर के सामने खड़े थे। वो वो नालंदा विश्वविद्यालय देख रहे थे और ये जान रहे थे कि इस्लामिक आतंकवाद ने दुनिया के सबसे प्राचीन धरोहर को कैसे नष्ट किया। और वो बॉडी लैंग्वेज प्रधानमंत्री narendra modi और सऊदी प्रिंस का ये बहुत कुछ बताने के लिए काफी कुछ है। ये सब कुछ बताता है कि पाकिस्तान का टेंशन क्यों बढ़ रहा है। कई आयाम पर सऊदी के साथ भारत के रिश्ते चीन और पाकिस्तान की तबाही ला रहा है, जो बहुत जरूरी है। सऊदी अरब के साथ भारत के मजबूत संबंध भारत में भारत द्रोही जिहादियों की बर्बादी के लिए भी है, उनके उस उन्माद के गर्भनाल को काटने के लिए भी है। ये बदलाव सामान्य नहीं है। दरअसल सऊदी अरब अमेरिका की ज़रूरत है, सऊदी अरब यूरोप की ज़रूरत है और सऊदी अरब भारत, यूरोप, अमेरिका और भारत के बीच एक कनेक्टिंग लिंक के रूप में। मोदी इन चीज़ों को, इन रिश्तों को जानते हैं। तो जिस मोदी को एक तरह से कहा जाता है एक हिंदू हृदय सम्राट, जो मोदी भारत में सनातन गौरव बढ़ा रहे हैं, उस मोदी द्वारा इस्लामिक सेंटर पॉइंट, जो देश इस्लाम का सेंटर पॉइंट है, इस्लाम के आराध्य का, आराधना का सबसे बड़ा केंद्र है, उसके साथ ये संबंध भारत में कट्टरवाद के खात्मे की कहानी भी सुना रहा। अब उसी सऊदी अरब में भारतीय फिल्में बड़े पैमाने पर देखे जा रहे हैं। बीसीसीआई ने वहां पर क्रिकेट का माहौल बनाया है, जो चीजें पाकिस्तान चाह रहा था। जानते हैं जब पाकिस्तान परमाणु बम विस्फोट करने वाला था, सऊदी अरब के पैसे के बल पर उसने किया था। 1998 में जब प्रधानमंत्री अटल बिहारी वाजपेयी थे और भारत ने जब परमाणु विस्फोट किया था, साथ-साथ पाकिस्तान ने भी कर दिया, वो सऊदी पैसे के बल पर और इस भरोसे पर कि वो इस्लामिक परमाणु बम होगा। आज सऊदी ने उससे भी अपने रिश्ते काट लिए और पाकिस्तान एक कंगाल की तरह खड़ा है। ये स्ट्रेटजी सऊदी अरब के साथ भारत के संबंध कई आयाम पर एक साथ मोदी ने अपने दुश्मनों को पस्त कर भारत को एक नई दिशा दी है। तभी समझ में आता है कि प्रधानमंत्री मोदी ने जी ट्वेंटी के बैठक में अमेरिकी राष्ट्रपति जो बाइडेन, British prime minister Rishi Sunak के बराबर सऊदी प्रिंस बिन सलमान को इतना सम्मान क्यों दिया? सम्मान भी आपको आपकी ताकत से मिलती है। और फिर रिटर्न में यह सम्मान सऊदी प्रिंस ने भारत को क्यों दिया, अमेरिका ने क्यों दिया, और ब्रिटिश prime minister जो अब तक ब्रिटेन अपने आप को सुपरमेसी में पालती ये मानता था कि वो भारत वो भारत पर उसने शासन किया है, उस सनातन सम्मान में आ और इन सब की कड़ी सऊदी अरब है। उस सऊदी अरब को साध कर मोदी क्या कर रहे हैं, कल्पना किया जा सकता। आज सऊदी अरब बिल्कुल भारत की भाषा बोल रहा है, आतंक पर, विश्व शांति पर, वसुधैव कुटुंबकम पर। वो वहां खड़ा है जहां सनातन संस्कृति खड़ी है। ये दिखाता है कि मोदी भारत की लकीर कहां खींच रहे। एक साथ दुश्मनों की तबाही तय कर भारत को विश्वगुरु बनाने के राह में मोदी उन सब राष्ट्रों के साथ भारत के संबंध मजबूत कर रहे हैं जो भविष्य में भारत की ताकत बढ़ाएगा अपनी ताकत के साथ। ये विश्लेषण आपको कैसा लगा, इसके कंटेंट आपको पसंद आए, वीडियो को लाइक और शेयर जरूर कीजिए। लाइक बटन आपके दबाने से इसकी रीच बढ़ती है और इसके साथ हमारी टीम का मनोबल बढ़ता है। बहुत बहुत धन्यवाद। वंदे मातरम। जय हिंद।